हो ना दिखा तू ना दिखा तू तर्द दुनिया को मेरा अम्मा ये बाकरी तुमारी बीगम शिराजी ने दिया है तुम उसे तीन मर्तबा ये सवाल कर चुकी हो मैं जूट बोल रही है तुमसे अच्छा तुम्हे पसंद नहीं है तो मुझे दे दो मैं ऐसे बेच के कोई काम की चीज ले लूगी ना अम्मा ऐसे जुना करना तुम्हें नी पता कितना महिंगा फोन ने लेटेस मॉडल है वहां की फीज वह भरती है तो फिर फोन के आहमियत रखता है बहुत पैसे उनके पाप और दिल भी बहुत बड़ा है उनका अमा मैं तो सोच है काश तुम्हारी बेचम ना मेरा अडमेशन के अपनी बेटी की उनिवर्समें करा देती फो रोज मैं शान जोकत से उसकाल गाडी बुछाती और क्या रोप जार्ती निवस्ती में जिस University में तुम पढड़ी हो ना बिटा, ये भी उनकी महर्बानी है, औरना हम जैसे गरीब लो, उस University का तु सरिफ खाब ही देख सकते हैं, भाई, कल तुम मसा ही आ जाएगा जब नभी साहिलियों को ने यह पोद दिखाऊंगी, चल जाएगी, मैंने कुछ तसीरे कीच के आत यार, आज का लेक्चर तो इतना बोरिंग था और इतना डिफिकल्ट मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा, तो फिकर नहीं करो ना, मैं चैप्टर्स पढ़के गई थी, मैं सब समझा दूँगी तुम्हें, और नेक्स वीक पेपर्स है, मैं क्या करूँगी, कैसे अटम करू एक तो ये ना बहुत टेंशन लेती है, मैं से कह रही हूँ, मैं सब को सब जा दूँगी, तुम लोगको लेक्चर समझा आया, बिल्कुल ले, मैं तुम सब को समझा दूँगी, वैसे मुझे ना, एक बहुत अच्छी और जबड़ी चीज दिखानी तुम्हें तुम्हें बहुत जबड़स चीजे दिखाओ, यार मुझे तो बहुत भूग लग रही है, चलो ना, कैंटीन चलते ही, सब बाद में देखेंगे, अब इस जबड़स चीज को शो भी करवा दो, और हमारे कितना सबर केमते हान लोगी, तादा, मेरा नया सलफोन, मेरा बर्ड़ गिफ् अब मेरी मॉम को तो बहाना चाहिए न, मेरी लिए गिप्स खरीदने के लिए, और ये तो बहुत एक्स्पेंसिव लग रहा है, यार, एक्स्पेंसिव तो होगा, मेरी मॉम की जो चॉइस है, मेरे डाट को नो लोकल चीप चीजे बिलकुल नहीं पसंद, हम्म, वाओ यार, सो ब्यूटिफुल, पता है, जब ये मार्डल लाउंच होगा था, मैंने तब से ही सोच किया था, कि मैं ये मॉबाइल लूँगी, अपने पॉकेट मनी बचा कर, लेकिन फिर मेरी पॉकेट मनी जमा नहीं हो सकी, और मुझसे मॉबाइल नहीं लिया गया, तुम बिलकुल ठ पता है, मेरे मॉम डाड तो चा रहे थे, कि मैं अमेरिका जा के स्टाडीस करूँ, लेकिन मैंने बोला नो, आपने मॉम डाड से दूर नहीं रह सकते हैं, या रह भर गिसी की सोच तुम्हारी तना तो नहीं होती ना, तुम्हारी जगा मैं होती तो कभी ना करती, और मैं त सबसे अच्छी और एक्सपेंसिव युनिवर्सटी है अब मैं समझाती हूँ हमारी युनिवर्सटी जे-म से कम है क्या और अगर मैं वहाँ एडमिशन ले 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 थी तो तुम जैसी दोस्ते मुझे कहां मिलती यह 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 तो है तुम्हे पते अबीरा जब इनसान के बिस इतना पैसा आजाता है ना तो फिर वो अपने से कमतर लोगों को बहुत हकारत से देखता है लेकिन तुम बिल्कुल ऐसी नहीं हो और तुम बहुत अच्छी हो यार और मुझे भी तुम्हारी यादत बहुत पसंद है तुम लोग भी ना कितनी तारीफे करते हो मेरी तुम लोग भी क्या याद रखोगे कि हात्तिम ताई जैसी दिलवाली तोस्त मिली है और तुम्हे पते इस सप्राइज गिफ्ट की वजा से इस वेडनेजी में तुम लोगो ट्रीट दोंगी कि जो खाना होगा वो मंगवाएंगे वाँ क्या वा बिटा? क्यों रगड़ रही हो बैको? शांजे बीबी ने एक या दो मर्तब ही इस्तमाल किया इसको कि देखो ना इस पर चाय का धबा पढ़ गया ता इसलिए तुम्हे दे दिया वैसे अमा तुम्हे पता है बैग नो बहुत महिंगा है अब आगी ना चार महीने की तन्खा निकल जाएगी है पता मही है हम गरीब जितनी भी मेहनत कर लेना अपनी हैसियत को नहीं बढ़ा सकते अब देखो ना बेकम साहब तुम्हे नए नए जोड़े जूते बैक्स जितनी सारी चीजे होती है शांजे बीबी की तुम्हे दे देती है और यादे वो जर्कॉन का हार दिया था और वो तुम्हारे लिए दिया था उन्होंने हाँ, वो 시áanzi की अंती ने दिया था ना इंग्लेंड से तुम्हें पता हैं मैंनी क्या बोला था मैंने बोलता है मेनी फुकपर ने बिजवाया थै और बहु भी इंग्लेंड से ऑर जब सब्ने देखा नहुं तो ऐसे रेख करी था off जैसे कोई मैं समेठती रहती हूँ ऐसा मैं सच बता हूँ हमारी बेगम साहबा की वजासे मेरी इनुवर्स्टी में बहुत इज़त है सब समझते हूँ मैं किसी अमेर घर आने से तालोग रखती हूँ तो मेरी बेथी किसी शहजादी से कम है जब तुम लिख बढ़ जाओगी ना बेटा तो देख ले ना मैं तुम्हारी शादी किसी शहजादे से करूँगी और फिर मेरी बच्ची जो है ना पेगम साहबा की तरह अपने घर में राज करेगी आमीन, आमीन ऐसे अम्मा एक बात बोलू मुझे ना कई से दसजार एकटे करके दे दो दसजार में कहां से लाँगी मुझे नहीं पता, कुछ भी करो अब बेगम साहब ऐसा बोल तो ना तुम्हें बहुत जरूरत है पागल हो गई है अभी तो तुम्हारी उन्होंने फीज भरी है और मुझे मुनासिब नहीं लगता बार बार पैसे मागना अमा प्यारी अमा ये तुम्हारी ना बेटी की इज़त कर सभाल है तुम्हें तो कहती हो कि वो ना पैसे द्रग देते और भूल जाते और हिसाब नहीं रखते तो तुम थोड़े से ले लो ना तो नहीं दफ़ा तुम उनके पैसे उड़ा चुकी हो एक बर में बिटे के लिए ही सही? नहीं, ये बिटा अच्छी बात नहीं है अगर उने बता चले के मैं उनके परसे पैसे लेकर आती हूं तो किती बुरी बात होगी लेकिन तुम मुझे ये बताओ कि तुम्हें चाहिए क्यों 10,000? भई मुझे चाहिए ना तुमने 10,000 कटे नहीं किया तो तो? तो बता रही हूं ना मैं युनिवरस्टी जाना छोड़ दूनी तो तुम बिलकुल पागल हो गई है मैंने पूरी जिन्दगी इसलिए थोड़ी मैनत किये कि तुम अपनी पढ़ाई छोड़ दूँ तुम्हें इस बात का हिसास है? तो तुम्हें कौन सा अपनी बेटी का हिसास है? तुम्हाई बेटी की इजद का सवाल है? मैं बतारी हूँ, अगर तुम्हें पैसे कठे नहीं किये ना तुम्हें पढ़ाई छोड़ दूँगी तुम्हारा खाब अदूरा रह जाएगा और मेरी तालीम अदू भी रह जाएगी बस सुनो तो देख ले ना यह लड़की मुझे किसी दिन मर्वा देगी बीबी जी आपकी कफी आहां रख दो मां पर हान इदा बस मैं निकल रही हूं दस मिनिट मैं तयार होगी बिलकुल यह जो अयए उम आपकी कर दो फुल फुल अभी लगा अभी लग याद अभी लगा तो फ़नी, मेरे घर के मुलाजिमों के लिए भी ना अलग खाना होता है, मैं क्यों बच्छावा खाना लेकर जाओंगी? अच्छा यार मैं ले जाओंगी अज्या विष्छ, तुम्हेसे किसी को भी लेकर जाना ले जाओ हम्, माई वज़ा है ना? बहुत मज़िका खाने को मिल लिया कैसी दोस्त मिली तुम लोग भी क्या याद रखोगे वाओ, वाँ, वाट ब्यूटिफुल लॉकेट किस ने दी अभीरा तुम्हे? अ, यह मेरी खुपो ने भिजवाया लंडन से वाँ याँ, तुम्हार पुपोत में बट केम्टी चीज़े भिजवाती है ना? पिछले साइब ने तुम्हे एक जर्कुम का सेट भिजवाया था हम्, मैं एक लौती बहती जी हूँ मैं उनकी और वो बज़ेद है मेरे रिष्टा लेने के लिए अपने बेटे के लिए वाँ यार लखी हो तुम तो बहुत मैसे क्या करते है नुमारे कजन? उनका अपना बिजनेस है बड़े पहमाने पर उनके घर नहीं है उनके महल है तो कर लो ना, शादी कर लो फिर तो मैं क्यों मघरूर इंसान से शादी करूँ मैं क्या प्रिंसस से कम हो गया वह यह वह विसे ना तुमारे लोकेट बागी बहुत शानदार है हाँ देखो, डायमेंड्स भी लगे वह है वाके मयार, ता मजे कहे देखो, डामेंड, मुझे बिल्गो अभीरा, अभीरा, मैंने तुम्हे जो पैसे दिये थे, उसमें से मुझे दो हजार दे दो मैंने तुम्हें कहा तो था कि मुझे जरूरत है उन पैसो की मैं तुम्हें और दे दूंगी, तुम्हारे अभू को शदीज जरूरत है ऐसे क्या जरूरत आन पड़ी कि तुम्हें अभ पैसे वापस चाहिए वो अभी काम से वापस आए, उनको बहुत बुखार है, डॉक्टर के पास जाना है उन्होंनों तुम फर्जाना खाला से ले लो रापने, अभीरा, पैसे कहां गए? भाई खर्च कर दिये ना क्या? दस हजार खर्च कर दिये तुमने? तो दस हजार थे ना, दस लाग तो नहीं थे तुम भी ना? तुम्हारी ये आदत है, तुम्हे बहुत नुक्सान पहुँचाएगी देख ले ना अच्छाँ जाओ, उठकेर अपने अभू को चाय बना कर दो मैं फर्जाना से जाकर पूछती हूँ पर उसी भी क्या सुचेंगे? कुछ ता अहसास करो इस बात का चपड भी गाइब कर दी में जाओ बहुत चपड के चली जाओ जाओ बॉट मॉर्निंग गल्स बॉट मॉर्निंग भूप से ना मेज की नफेक्टी हो गए यार हम सिप पूछो इस दूप के वाहरे में आदी हैं अम इस दूप के रोज बस में धक्के का के जाते है गरीबी में भी में ना क्या कुछ झेलना पडता है भी दाद देती हूं तुम लोगों की सरी कहली हो तो धूप तो क्या मट्टी भी फेस पर चिपकी भी होती है अब तुम्हारे डैट की तरह मेरे अबबा के बस कोई लगशीरियस गाड़ी तो है नहीं परना मैं भी कभी ना इस बसके धक्के ना खाऊं तो तुम लोगों ने आज मेरी गाड़ी देख ली येस, देखिए तुम्हारी गाड़ी बहुत खुबसूरत है यार, तुम्हारी एक एक चीज ना बहुत शानदार होती है लेकिन न मुझे एक बात नी समझ आती वो क्या? वो ये कि तुम तुम रोज इस गाड़ी में क्यों नहीं आती? आएक्शली मुझे अपने क्लास की चीज़े ना बहुत फेक लगती है मतलब एसी में रहना गाड़ी के बगए एक कदम नहीं चलना इन सारी साहुलियात को हमने इतना आदी बना लिया कि बगएर सांस लेना महाल हो जाता है मैं ना फेड़ अप हो गई थी कुछ चेंड चाहती थी तो मैं चाहती थी तुम लोगी तरह बस में आऊँ जाऊँ मुझे अच्छो लगता है नाकाबल है येकीन यार जो लाइफ तुम जीरी हो ना उससब के लिए हम सब खुआप देखते हैं और तुम हो के फैड़ अप हो गई हो तुम लोगो ने वह क्लासिक मुवी देखी है रोमन हालिडे जिसमें लड़की महल में रहर है के तंग आ जाती है और लोगों की नजरों से निकल के चली जाती है For God's sake, यार इतना दूर मत निकल जाना के वापसी मुश्किल हो जाए अच्छा बस बहुत लेट हो रहे हैं क्लास स्टार्ट हो गई हम लेट हो रहे हैं लेट हो रहें, लेट्स गो अच्छा बढ़ा ममा ये लेखें डिजाइनर ने ड्रेस भीजा है अच्छा लग रहे है आपको वेही नाइस मैं सुछ रदा की महंदी में पहन लोंगी क्योंकि एक कलर तो महंदी मही चलेगा है ना? हम कुछ कहा तुमने क्या हुआ मामा अभी तक गहीं नहीं आप और डाइट का अभी तक आई नहीं है क्या? नहीं पहुंच रहें अभी सुनो मेरा पेंडंट खो गया है पूरे कमरे में देख लिया कहीं मिली नी रहा कहीं मैं तुमारे रूम में तो नहीं भूलाई पेंडंट खो गया है वो जो डाइट दुबई से लेकर आये थे आपके लिए, वो वाला? हाँ, हाँ, वो ही वाला मैं कहा जाएगा? अभी तक तो आपने पहना भी नहीं है वो इसी बात की तो टेंशन है कि अब देखेंगे कि तुमारे डेट तो शयद उनको ये लगेगा कि मुझे उनका गिफ्ट पसंद नहीं आया नहीं समझेंगे वो ऐसा अमशोर उन्हें याद भी नहीं होगा कि उन्होंने आपको कुछ दिया नहीं बेटा वो बहुत प्यार से लाए थे और मेरे लिए बहुत इंपॉर्टन्ट थे सब चगा देख लिया नहीं मिल रा क्या करूं अच्छा अच्छा मेरी बात करें अभी मूद अच्छा करें, you're going out, अच्छा से जाए ठीके? आप जब आजाएंगी तो मैं आपके साथ मिलके पूरा घर तलाश करेंगे हम देखते हैं कहां पर रखाए ठीके? मिल जाएगा ठीके? अब जाएगा जाएगा अच्छाएद आगे है डेट तुमारे हाँ अब मैंने कहे ठीके? ऑजाएगा तो मैंने कहते है, ऑजाएगा जाएगा ने मंने कहां जो तेहाय है उपना स्क्राइगा थेए भाई, शुकर है कि मेरा राणाने क्ना अश्छा थे पाता उन्या ओन्या तो पर्टली निया उपना था पता हिया रहा थेंूँ उसमें? ऑब यह क लाइपरेली तो नहीं चली गई? नहीं भई, एक्षली उसका मेसेज आया था कि वह नहीं आएगी तूबा की इंगेश्मेंट के लिए ना, ड्रेस लेने के लिए गई है वह अरे तो इंगेश्मेंट के अद्रेस वह रात में भी ले सकती थी उनिवर्स्टी के बाद पढ़के? नहीं, वो दरहसल मेरी सहेली की ना मंगनी है तो वहा जाना है तो? चली जाओ, तुम्हारे अबू छोड़ाएंगे नहीं नहीं, जाने का मसला नहीं है मसला यह है कि मेरे पास ना मंगनी पेहनने के लिए कोई सूप नहीं है और मेरी सारी दोस्ते ना डिजाइनर कपड़े पहन कर आएंगी तुम्हें खूब कही? अरे बेगम साहिबा ने शांजे बीबी के कितने कपड़े तुम्हें दिये हैं ना उन में से पहन के चली जाओ वह एक एक करके पहन लिए ना अब दुबारा पहन के चाहूंगी तो कितना बुरा लगेगा तुम्हें ना मुझे एक अच्छा सा सूट लादो कहां से लादू सूट? तुम्हारे बाप की इतनी तन्खा नहीं है वही मुझे नहीं पता मैं हमेशे अच्छे कपड़े पहन दियो अच्छे जूटे पहनती और इस दफा नहीं पहने न तुम इन नाग कट जाएगी इजदत कर जनाज़ह निकल जाएगा तुम्हें नहीं पता शांस के कपड़े पहन के मैंने उन्हें ऐसे पताया जैसे मैं अमीर घराने से तालोग रखती हूँ तो क्या जरूरती इतना जूट बोलने की? तुम नहीं समझोगी ना, बोल दिया जूट मुझे चाहिए सूट, बस तुम क्यों इतनी सिद्धी हो गई हो, हाँ? तुम शंचे से ले लो ना? नहीं, उसे नहीं मांगूँगी अभी पिछले महिने चार सूट दिये उन्होंने, फिर मांग लो अच्छा ना मांगो, चोरी कर ले ना भई, तुम चोरी तो करती ही रहती हो अच्छा, जादा मुसीबत पढ़ गई तो मैं पहन के दे दूँगी वापस रखाना अभीरा? भी मैं कुछ नहीं चानती, मुझे चाहिए जोड़ा बस बरना मैं ना पतानी कुछ भी कर दूँगी झाहिए बच्छा भी मैं यादा झाहिए जड़ा प्रशा यायो एल झाहिए झाहिए प्राहिए जाँ याँ कर दो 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 कि अमा कि यह क्या तुम खाली हाथ आ गई मैंने तुम्हे का भी था कि मुझे सूट है रहाल में चाहिए क्या हुजाताता अगर तुम उसका सूट ले आती तो उने कौन सा पता चलता तुमने कभी मेरा एसास ने किया क्यों नही लाई तुम सूट दो ना किया तुम एक्या कियाँ तुम्हें दिखावे की चक्कर पे माजी मेगम साइबा और शानजिव बीबी ना और जोरी मुझे चौरी करते हैं रंगे आदों पकेदे और मुझे नाखरी से निकाल देगे अब अब तो वो तुम्हारी उनिस्टी की पीस भी नहीं देगे तुम्हें यूनिस्टी नहीं जाना है तो मंगनी में जाकर क्या करोगे तुम्हां इस दिखावे के चकरोगे जोरी की पैसों की कपडों की जिर्वरी हर चीज जोरी करके लेकर आती थी सिर्फ तुम्हारे दिखावे के वज़े से कवा हंस की चाल चलके पिना चलके हंस नहीं बन सकता इस दिखावे से सची इज़त नहीं मिल सकती है और तुम्हारे तुम्हारे जब सकोगी है हरा मुस्तविल भी तबाह हो गया इस दिखावी की वज़े से और मेरी इससत भी चली गई तुम्हारे वज़े से तुम्हारे जम्हार तुम्हारे नहीं हो ना दिखा तू ना दिखा तू तर्द दुनिया का मेरा